Hello friends, welcome to our channel toppers education point. ये क्लास फिफ्थ की एनसीईआरटी की Science की बुक है। ये वीडियो CTET, UPTET, DSSB, KV, REET चाहे कोई भी स्टेट टेट हो, उन सभी एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई जा रही है जिन सभी एग्जाम्स में Science और EVS आती है। इन वीडियोस के थ्रू आप अपना टाइम वेस्ट किए बिना वन बाय वन करके सारी चैप्टर्स को कंप्लीट कर सकते हैं, वो भी अपने कम से कम टाइम में। आप जहाँ चाहे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ का चैप्टर वन कंप्लीट करेंगे और, और सिर्फ हम इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को ही देखेंगे, लाइन टू लाइन चीज़ें हम नहीं पढ़ेंगे। ये देखिए, आप इंडेक्स देख पा रहे हैं सारे, इस बुक में चैप्टर ट्वेंटी टू तक दिया हुआ है। तो let's start chapter one. Chapter one is कैसे पहचाना चींटी ने दोस्तों को। फ्रेंड्स, वीडियो बाइलिंगुअल होगी तो आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि हिंदी में या फिर इंग्लिश में, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी हम सिर्फ उतना ही देखेंगे। तो देखते हैं आगे हम कैसे पहचाना चींटी ने दोस्तों को। यहाँ पे कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं इस चैप्टर में। बेसिकली आपकी चीज़ें दी हुई हैं, एनिमल्स के पास कैसे सेंसेस होते हैं, वो कैसे चीज़ों को आइडेंटिफाई कर पाते हैं, वो हमसे कितना गुना देख पाते हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में। पेज नंबर वन और पेज नंबर टू में आपका कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये देखते हैं हम पेज नंबर थ्री। यहाँ पे आपका दिया हुआ है चींटियाँ चलते चलते, अगर आपने देखा होगा कि जैसे ज़मीन पे कुछ भी खाने को गिर जाता है, वो सारी की सारी चींटियाँ हमेशा एक लाइन में ही चलते हुए देखा होगा आपने, तो ऐसा क्यों होता है और वो एक लाइन को कैसे आइडेंटिफाई करती हैं? तो चींटियाँ चलते समय ज़मीन पर कुछ ऐसा छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। तो क्या हुआ इसका मतलब कि चींटियाँ जो है चलते टाइम पे एक फ्लूइड छोड़ती हैं जिसको सूंघ कर सारी चींटियाँ उसी लाइन को फॉलो करते हुए उस खाने तक पहुँच पाती हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ भी है, आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे। नेक्स्ट है, कुछ नर कीड़े मकोड़े अपनी मादा कीड़े को उसकी गंध से ही पहचान लेते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, एक ये डायग्राम बना हुआ है। इसमें क्या है, मैं रेशम के कीड़ा हूँ, मैं अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता हूँ। नेक्स्ट है, शरीर की गंध खासकर पैरों के तलवे। आपने देखा होगा कि जो मच्छर हैं वो हमें काटते हैं, तो मच्छर हमें कैसे आइडेंटिफाई करते हैं? शरीर की गंध खासकर आपके पैरों के तलवे की और हमारे जो शरीर में गर्मी होती है उसकी हेल्प से क्या करते हैं, वो हमें आइडेंटिफाई कर लेते हैं। नेक्स्ट है आपका, नीचे देखिए ये डॉग की पिक्चर बनी हुई है, ये कुछ सूंघ रहा है। आपने देखा होगा कि जो डॉग होते हैं वो जगह जगह पर कुछ ना कुछ सूंघते रहते हैं। तो वो क्या सूंघते हैं?
एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में कोई बाहर से कुत्ता आया था। किसकी गंध से पहचान लेते हैं? मलमूत्र की गंध से। ये जो चीज़ें आपको हाईलाइटेड करके दी गई हैं, इनको आपको ध्यान से पढ़ना है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इन्हीं से नोट्स बना सकते हैं। ये आपका टाइम वेस्ट भी नहीं होगा और आप इजीली चैप्टर को कंप्लीट कर पाएंगे। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी हम सिर्फ वही करेंगे। आगे देखिए, यहाँ पे एक रजनी की स्टोरी दी गई है। जब वो अपने बेबी की पॉटी को साफ़ करती है तब उसको कोई स्मेल नहीं आती, और जब वो अपनी ही बहन की बेटी बच्चे की पॉटी को साफ़ करने जाती है तब वो अपनी नोज़ को कवर अप कर लेती है। तो ऐसा क्यों? क्यों? क्योंकि अभी उसको स्मेल आ रही है, बट जब उसने अपने ही बेबी के पॉटी को साफ़ किया तब उसने अपनी नोज़ को कवर नहीं किया। तो हमारे साथ ऐसा क्यों होता है या फिर उसने ऐसा रिएक्शन क्यों किया? यहाँ पे देखिए, ये हाईलाइटेड पोर्शन है। अक्सर हम किसी गंध से तब ज़्यादा परेशान होते हैं जब हमारा मन उसे गंदा मानता है, और अगर हम मन बना लें तो वही गंध हमें उतना ज़्यादा परेशान नहीं करती है। ठीक है, किसी ऐसे पक्षी का नाम लिखो जिसके आंखें जो है सामने की तरफ होती हैं। कुछ पक्षियों के ऐसे नाम लिखने हैं आपको जिनकी आंखें सिर के दोनों तरफ होती हैं। ये चीज़ें बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको ध्यान से देखने हैं। इन पक्षियों की आंखों का आकार और उनके सिर की तुलना में कैसा होता है, ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। यहाँ पे देखिए, ज़्यादातर पक्षियों की आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं। जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर होती हैं। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। जब पक्षी बिल्कुल सामने देखते हैं तब उनकी जो आंखें होती हैं वो कहाँ होती हैं? एक ही चीज़ पर होती हैं, और पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं। तुमने देखा होगा कई पक्षी अपनी गर्दन बहुत ज़्यादा हिलाते हैं। जानते हो क्यों? क्योंकि ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतलियाँ घूम नहीं सकती। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि पक्षियों की जो आंखें हैं वो घूम नहीं सकती, इसलिए वो क्या करते हैं, अपनी गर्दन को ही पूरा का पूरा मूव करते हैं चीज़ों को, आसपास वाली चीज़ों को देखने के लिए। आगे है ये नीचे आपको शिक्षक संकेत में, पक्षी जब दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें चीज़ की दूरी का एहसास होता है, और जब अलग-अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तब उनको देखने का दायरा बढ़ जाता है। जितनी भी हाईलाइटेड चीज़ें हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, आपको ध्यान से नोटिस करनी है। आगे देखिए, चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे चार गुना देख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, कितना गुना देख सकते हैं हमसे? चार गुना दूर से देख सकते हैं। कौन कौन? चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे चार गुना दूर से देख पाते हैं।
आगे देखिए, इसमें दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं और जो रात में जागने वाले जानवर होते हैं वो क्या करते हैं, उनको जो कलर्स दिखते हैं चीज़ों के वो ज़्यादातर वाइट और ब्लैक ही दिखते हैं। जो रात में जागने वाले एनिमल्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, नॉक्टर्नल, और उनको कैसे कलर्स दिखते हैं, ब्लैक एंड वाइट। और जो दिन में जागते हैं उनको ज़्यादातर कलर दिख जाते हैं पर कुछ ही दिखते हैं। तो यहाँ से हमें क्या क्लियर हो रहा है कि जो दिन में जागने वाले जानवर हैं वो कुछ रंग को देख पाते हैं और जो रात में जागने वाले जानवर होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ ब्लैक और वाइट कलर देख पाते हैं। अभी यहाँ पे है कितने तेज हैं कान। आपने पक्षियों के कान आपने पढ़ा था कक्षा चार में कि हमें पक्षियों के कान दिखाई नहीं देते, तो उनके बाहरी कान छोटे छोटे छेद जैसे होते हैं जो उनके पंखों से ढके रहते हैं। कैसे होते हैं उनके कान? काफ़ी छोटे छोटे होते हैं जो उनके पंखों से ढके होते हैं। इसमें यहाँ पे ये बच्चे की पिक्चर दिखाई गई है। जब आप नॉर्मली कानों से सुनते हैं तो आपको जो वॉइस आती है, और जब आप ऐसे पिक्चर में जैसे इस बच्ची ने किया हुआ है अपने कानों के पीछे हाथ ऐसे करके सुनेंगे तो आपको वॉइस में कुछ डिफरेंस नज़र आएगा। सेम जब हम छोटे थे तो हम लोग भी ऐसे बेंच पे कान रख के सुनते थे तो वॉइस में क्या होता है, डिफरेंस होता है। तो ये पिक्चर्स आपको क्यों दी गई हैं? सांप सांप भी कुछ ऐसे ही सुन पाता है, उनके बाहरी कान नहीं होते हैं, ज़मीन पर हुए कंपन को ही वह सुन पाता है। ये चीज़ ध्यान रखनी है कि सांप सिर्फ और सिर्फ वाइब्रेशन से सुनता है, उनके ईयर्स नहीं होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ये पिक्चर बनी हुई है, आवाज़ें अलग अलग। जंगल में ऊंचे पेड़ों पर बैठा लंगूर पास आती मुसीबत जैसे शेर चीता को देखकर एक खास आवाज़ निकालकर अपने साथियों को संदेश देता है। इस काम के लिए पक्षी भी खास आवाज़ें निकालते हैं। जैसे मान लीजिए कि पास में कोई खतरा दिख रहा है तो वो जो पक्षी होते हैं, जो जानवर होते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की वॉइसेस निकालते हैं अपने साथियों को उस चीज़ के बारे में अवेयर कराने के लिए। कुछ पक्षी अलग अलग खतरों के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक तरह की आवाज़, ज़मीन पर चलकर आने वाले के लिए दूसरे तरह की आवाज़। तो वॉइस का डिफरेंस होता है। मछलियाँ खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। मछलियाँ कैसे अपने चेतावनी देती हैं? बिजली तरंगों से। ये जो बॉक्स बना हुआ है इसमें देखिए, सन 2004 दिसंबर में आई सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों ने अजीब व्यवहार कर किया और उनके द्वारा की गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई थी। उन्होंने वह इलाका पहले ही खाली कर दिया था, जिसके कारण वहाँ पे बहुत सारे लोगों की जान बच गई थी। तो कब आई थी सुनामी? 2004 दिसंबर में अंडमान में। ठीक है, सुनामी आई दिसंबर 2004 अंडमान में।
आगे देखिए डॉल्फिन। डॉल्फिन भी अलग अलग तरह की आवाज़ें निकालती है और एक दूसरे से बात कर सकती हैं। वैज्ञानिकों का यह मानना है कि कई जानवरों की अपनी पूरी भाषा होती है। इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे कि जो डॉल्फिन होती है वो भी अलग अलग तरह की आवाज़ें निकाल सकती है। अब यहाँ पे हम कुछ देखेंगे कि आपने देखा होगा जैसे जो छिपकली होती है वो कुछ सीजन्स में हमें बिल्कुल नहीं नज़र आती है और कुछ सीजन्स में हमें नज़र आती है, तो ये कहाँ चली जाती हैं, तो इनकी जो स्लीपिंग टाइम है वो कितना होता है। यहाँ पे देखिए ये स्लॉथ बना हुआ है, ठीक है, किसकी पिक्चर है ये? स्लॉथ की। इसमें आपके सारे पॉइंट, ये भालू जैसे दिखते हैं पर ये भालू नहीं है। ये दिन के करीब सत्रह घंटे पेड़ों से उल्टे लटक कर, उल्टे सिर लटक कर मस्ती से सोते हैं। ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाकर पलते हैं, इसलिए इन्हें कहीं और जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। जब यह अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं तभी वे पास के पेड़ पर जाते हैं। लगभग चालीस वर्ष के अपने पूरे जीवन में मुश्किल से आठ से मुश्किल से आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। ये सप्ताह में एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं। तो इसका जो लाइफ टाइम है वो ऑलमोस्ट कितने ईयर्स का होता है? फोर्टी ईयर्स का होता है। अब यहाँ पे जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, looks like bear but it's not a bear. ये भालू जैसा सिर्फ दिखता है, भालू नहीं है। सत्रह घंटे की स्लीप लेता है और वेस्ट कर, अपनी जो बॉडी से वेस्ट निकालने के लिए ये वीक में एक ही बार पेड़ से नीचे जाता है। नेक्स्ट है, ये आपको कुछ फ्रैक्शंस में पिक्चर्स दी गई हैं कि स्लॉथ कितने घंटे सोता है, ऑलमोस्ट एटीन आवर्स, ठीक है। छिपकली कितने घंटे सोती है, इसको आप अपने फ्रैक्शन में बना सकते हैं। नीचे ये काऊ का पिक्चर दिया हुआ है फ्रैक्शन से, तो ये कितने घंटे सोती है, फोर आवर्स। अजगर पाइथन एटीन आवर्स की स्लीप लेते हैं और जो जिराफ होता है वो टू आवर्स, कितने आवर्स, टू आवर्स, और बिल्ली ट्वेल्व आवर्स। आगे देखिए, ये यहाँ पे आपको बाघ के बारे में बताया गया है। बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना बेहतर देख सकता है। कितने गुना? छः गुना, सिक्स टाइम्स बेटर देख सकता है। बाघ की मूछें हवा में हुई कंपन को भाप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इससे उन्हें अंधेरे में रास्ता ढूंढने में भी मदद मिलती है। क्या हो रहा है उससे? जो उसकी मूछें हैं वो हवा में होने वाली कंपन को भाप लेती हैं, जिससे वो शिकार को आसानी से पता कर पाते हैं और अंधेरे में भी अपना रास्ता ढूंढ लेता है। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ते जाते हैं। यह इलाका कई किलोमीटर बड़ा हो सकता है। एक बाघ किसी दूसरे बाघ के मूत्र की गंध को झट पहचान लेता है।
फिर उस इलाके में घूमे घुसना है या नहीं, यह तो उस बाघ की ही मर्जी है। तो देखिए कैसे जो बाघ है वो अपने एरिया को कैसे कवर अप करते हैं। मूत्र कर, जहाँ जहाँ पे जैसे वो मूत्र करते हैं तो उसकी जो स्मेल होती है उससे जो है उन्हें पता चल जाता है कि ये किसी और का एरिया है। फिर वो उनकी मर्ज़ी है कि यहाँ पे उन्हें दूसरे जो बाघ है उसको जाना है या फिर नहीं जाना है। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। गुस्से में उसकी अलग आवाज़ होती है, बाघिन को जब उसे बुलाना होता है तब अलग आवाज़ होती है, तो अलग अलग आवाज़ वो निकालता है। कभी कराहना तो कभी घुर्राना। बाघ का बाघ का घुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। तो कितने किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है? तीन किलोमीटर दूर तक। बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज़ में अंतर कर पाता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम भी जाते हैं। तो ये बाघ वाले जितने भी पॉइंट्स हैं दिए हुए हैं इस बुक में, ये सारे ही इम्पोर्टेंट है। फिर हम आगे देखेंगे। हाथी को उसके दांतों, गेंडे को सींग, शेर, मगरमच्छ और सांप को उनकी छाल के लिए मार दिया जाता है। कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। जानवरों को मारने वाले लोगों को क्या बोलते हैं? शिकारी बोलते हैं। तो जैसे काफ़ी सारी जो एनिमल्स हैं उनको जो लोग हैं अपने फ़ायदे के लिए मारते जा रहे हैं, जिसकी वजह से वो सारे जानवर एंडेंजर्ड स्पीसीज़ में जाते जा रहे हैं। एंडेंजर्ड स्पीसीज़ होती हैं जिनकी ख़त्म होने की कगार पर हैं, जो जानवर काफ़ी कम देखने में मिलते हैं। इन सभी से बचाने के लिए कई जगह पर नेशनल पार्क्स वगैरह भी ओपन किए गए हैं। उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है काफ़ी बार। राजस्थान के भरतपुर ज़िले में घाना, तो दो नेशनल पार्क है, उत्तराखंड का जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क और राजस्थान के भरतपुर ज़िले में घाना नेशनल पार्क। नेक्स्ट, अब यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। लास्ट में यहाँ पे मैंने कुछ नेशनल पार्क्स के नाम लिखे गए लिखे हैं और प्लस उनकी जगह भी दी है। पलामू नेशनल पार्क झारखंड में है, गिर नेशनल पार्क गुजरात में, काजीरंगा असम में, कान्हा एमपी में, रणथंभौर राजस्थान में। ये सारे ही जो नेशनल पार्क्स हैं ये एग्ज़ाम में आते हैं, तो आप इन्हें लर्न कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं या फिर नोट्स में आपने नोट डाउन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स chapter 1 यहाँ पे हमारा कंप्लीट होता है। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी चैप इसका नेक्स्ट चैप्टर आपको नेक्स्ट डे मिल जाएगी video. Thank you for watching our video. Bye everyone.